Hello students, hope you all are safe and well ना। तो बिना टाइम वेस्ट करे आज अपन अपना क्लास स्टार्ट करते हैं, है ना। बुक्स सबने इशू कर लिया ना अपनी, है ना, नहीं करी हो तो जल्द से जल्द कर लो। तो कल के दिन में हमने क्या पढ़ा था, विटामिन डेफिशिएंसी पूरी पढ़ ली थी कि विटामिन की कमी से कौन सी कौन सी बीमारियाँ आती है। आज हम पढ़ने वाले हैं मिनरल डेफिशिएंसी, मिनरल के डेफिशिएंसी से कौन सी बीमारी आती है। कौन सा कलर लिया जाए आज के दिन, अपन अपन लेते हैं, देखते हैं ऑरेंज में दिखता है क्या कुछ। ठीक है, हाँ, मिनरल डेफिशिएंसी, डेफिशिएंसी वर्ड का मतलब है नहीं यार, ऑरेंज बहुत खराब है ना, ब्लू ही ठीक है। क्या पढ़ेंगे आज अपन, मिनरल डेफिशिएंसी, मिनरल की कमी की वजह से, मतलब डेफिशिएंसी का मतलब होता है कमी, किसकी कमी से, मिनरल की कमी से होने वाली बीमारियां, ठीक है। तो द प्रेजेंस ऑफ मिनरल्स, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, ये ठीक है, हाँ, the presence of minerals though in small quantities is very essential for cells. Mineral deficiency in the diet also causes a number of deficiency symptoms. देखो, <coughs> प्रेजेंस ऑफ मिनरल, मिनरल्स का होना, चाहे वो थोड़ी से अमाउंट में हो, कम, चाहे वो स्मॉल क्वांटिटीज में क्यों ना हो, लेकिन अपनी बॉडी के अंदर अपनी सेल्स को रिक्वायरमेंट होती है मिनरल्स की अपना कुछ ना कुछ फंक्शन करने की। तो ये जो मिनरल की अगर कमी पड़ जाती है डाइट में तो हमें थोड़ी बहुत बीमारियां हो सकती है। कौन सी बीमारियां होती है, क्या होता है, वो पढ़ते हैं। सबसे पहली चीज है कैल्शियम डेफिशिएंसी डिजीज, कैल्शियम की कमी से होने वाली बीमारियां। Almost 99% of calcium present in our body is used for building bones and teeth. The remaining amount of calcium regulates your heart and muscles and helps your blood to clot. Calcium का काम क्या था ये सबको पता है, अभी अपन ने बहुत बार दो तीन बार पढ़ लिया कि कैल्शियम का काम क्या होता है, अपनी, अ, शरीर के अंदर, अपनी बॉडी के अंदर जितनी भी बोन्स है, जितनी भी हड्डियां है, जितने भी दांत है, जितने भी अच्छी अच्छी कड़क कड़क चीजें जिसको पावर की सबसे ज्यादा जरूरत होती है, उसको पावर कौन प्रोवाइड करता है, उसको बनाए कौन रखता है, कैल्शियम बना के रखता है, ठीक है। और ये क्या करता है, अपने हार्ट को, हार्ट के अंदर जो बीट करता है ना, अपना हार्ट लगातार ऐसे पंप करता रहता है, तो इसके अंदर भी हेल्प करता है कैल्शियम। और ब्लड क्लॉट, क्लॉट वर्ड का मतलब होता है, एक है अपने पास में ब्लड क्लॉट, इसका क्या मतलब होता है? ब्लड क्लॉट का मतलब जैसे कि आपको कभी, अ, खेलते वक्त या फिर चलते वक्त कभी रोड पे गिर जाते हो, कहीं पे भी गिर जाते हो, आपकी चमड़ी वगैरह उचक जाती है, फिर लगातार उसमें से खून निकलता रहता है। लेकिन अगर आपने देखा हो तो वो खून ऐसा नहीं है कि लगातार बहता ही रहता है जब तक आप मरो नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। पाँच से दस मिनट तक खून बहेगा, थोड़ा सा खून बहने के बाद में उसके ऊपर एक छोटी सी लेयर आ जाती है, वो लेयर की वजह से वो खून आना बंद हो जाता है। तो वो जो लेयर आना होता है ना, जिससे खून आना रुक जाता है, उसको बोलते हैं ब्लड क्लॉट। क्लॉट का मतलब होता है रोकना, उसको जमाना, वहां पे जैसे बोलते हैं थक्का जम जाता है, उसको जमाना बोलना, ठीक है। तो ब्लड को आने से जो रोकते हैं ना, उसको बोलते हैं ब्लड क्लॉटिंग। तो अपनी बॉडी चाहती है ना कि ज-, जितना अपना खून वेस्ट ना हो, तो अपनी बॉडी में जैसे ही ब्लड निकलने लगे उसके अंदर ब्लड क्लॉट होने लग जाए, जल्द से जल्द अपनी बॉडी चाहती है जल्द से जल्द क्लॉट हो जाए, अपना खून वेस्ट ना हो। तो इसमें भी कौन मदद करता है? कैल्शियम मदद करता है। Deficiency of calcium causes brittle bones, improper heart beats, bad muscle movements and excessive bleeding in case of injury. Calcium की कमी से क्या-क्या चीजें हो जाती है, ठीक है। सबसे पहला है अपने पास में brittle bones. Brittle bones, bones के अंदर हड्डियां होती है। ब्रिटल का मतलब होता है कि ना जो आसानी से टूट सके। देखो कैल्शियम की कमी आती है, कैल्शियम क्या करता है, बोन्स को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से वो टूटते नहीं है। ब्रिटल बोन्स का मतलब होता है कि उसकी जो स्ट्रेंथ होती है ना वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से वो आराम से टूट सकते हैं, कहीं से भी गिरने पर टूट जाते हैं। Improper heart beats, heart beats जो अपना ऐसे लगातार हार्ट बीट कर रहा है ना, वो धीरे धीरे उसकी स्पीड कम हो जाती है, उसके अंदर कैल्शियम, उसके अंदर पावर नहीं है ना और जनरेट करने की, तो उसकी स्पीड धीरे हो जाती है, इम्प्रॉपर हो जाती है। जो पहले प्रॉपर स्पीड में ऐसे ऐसे कर रहे थे, अब वो ऐसे धीरे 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 धीरे, जिसकी वजह से अपनी बॉडी के अंदर ब्लड का आना जाना बहुत मुश्किल हो जाता है। बैड मसल मूवमेंट, मसल्स का मूवमेंट कम हो जाता है तो अपन चल फिर नहीं पाते, दर्द होने लग जाता है अपनी बॉडी में। एक्सेसिव ब्लीडिंग, एक्सेसिव वर्ड का मतलब होता है अधिक। एक्सेस का मैंने आपको एक बार मतलब बताया था कि एक्सेस, सॉरी, एक बार एक कहीं पे भी कहीं ना कहीं वर्ड आया था जिसपे मैंने आपको बताया था कि ये एक्सेस वर्ड का मतलब होता है ज्यादा, जितना अपन को चाहिए उससे ज्यादा, ठीक है। तो एक्सेसिव का मतलब भी ज्यादा ही होता है। और ब्लीडिंग वर्ड का मतलब होता है खून बहना, ठीक है। तो किसी भी इंजरी के अंदर अगर देखो कैल्शियम आता है तो ब्लड में क्लॉट होता है, कैल्शियम की कमी पड़ गई तो क्लॉट नहीं होगा। तो जितना ज्यादा, जैसे कि इंजरी हुई, अब अपने अंदर कैल्शियम नहीं है तो अपनी ब्लीडिंग को रोकने वाला कोई है ही नहीं, ब्लीडिंग लगातार होती रहेगी। तो एक्सेसिव ब्लीडिंग, ज्यादा ब्लीडिंग हो जाएगी अगर कोई सी भी इंजरी हो जाती है तो। ये सब होता है कैल्शियम के कमी पे। Calcium deficient person should take enough milk, butter, green leafy vegetables such as spinach and cabbage, And fruit such as orange and lemons. तो इसको बचाने के लिए क्या करना चाहिए, उसको इनफ मात्रा में, मतलब कि पर्याप्त जितना भी चाहिए ना उसको ज़्यादा से ज़्यादा मिल्क लेना चाहिए, बटर, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जैसे कि पालक और कैबेज, ठीक है, और फ्रूट्स कौन से, ऑरेंज और लेमन्स, इन सब के अंदर कैल्शियम कूट कूट के भरा होता है, तो ये सब लेने से उसकी बीमारी हट सकती है। अब दूसरी बीमारी है काफी इंपॉर्टेंट सी, इसको पढ़ते हैं एनीमिया। एनीमिया, एनीमिया, एनीमिया का मतलब होता है ब्लड की कमी, <coughs> बॉडी के अंदर ब्लड की कमी हो जाना। Anemia is a major nutritional disorder affecting the health of the people in the country. Anemia is a condition where hemoglobin levels in blood fall below normal. It usually results due to deficiency of iron in the diet. Sometimes it also occurs due to deficiency of folic acid or vitamin B. देखो एनीमिया नाम की जो बीमारी होती है ना, मैंने आपको इससे पहले एक बार बताया था जब अपन आयरन वायरन पढ़ रहे थे, तो आयरन का क्या काम होता है, तो आयरन है अपना, ये अपनी बॉडी के अंदर हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन, ये मैंने आपको बताया था, ये अपने अंदर ब्लड की मात्रा को बढ़ाता है। तो आयरन की कमी होगी, हीमोग्लोबिन बनेगा नहीं, तो अपना ब्लड जो है उसकी वैल्यू कम हो जाएगी, ब्लड की मात्रा कम हो जाएगी। अपना ब्लड अगर एक बार खत्म हो गया फिर खत्म हो जाएगा बहुत जल्दी, उसके अंदर बनेगा ही नहीं हीमोग्लोबिन। तो ठीक है, तो अपनी बॉडी के अंदर ब्लड की कमी हो जाती है। ब्लड की कमी हो जाती है तो आप भी जानते हो ना, बहुत बड़ी चीज हो जाती है। अगर ब्लड अपनी बॉडी में कम हो जाएगा तो अपने अंदर जो भी न्यूट्रिशन अपन ले रहे हैं वो न्यूट्रिशन को एक पार्ट से दूसरे पार्ट में ले जा ही नहीं पाएगा कोई, क्योंकि न्यूट्रिशन कौन ले जाता है, ब्लड लेके जाता है। अब ब्लड ही नहीं अपने बॉडी के अंदर तो अपना न्यूट्रिशन जो अपन ले रहे हैं, बाकी सबसे भी जो प्रोटीन विटामिन चाहे बादाम वादाम जो भी खा रहे हैं अपन, न्यूट्रिशन मिल भी रहा है लेकिन वो बॉडी को मिल नहीं पा रहा ना, क्योंकि ब्लड ही नहीं है। ब्लड कहाँ से आएगा, हीमोग्लोबिन से। हीमोग्लोबिन के लिए आयरन चाहिए, आयरन बॉडी में है ही नहीं अपने, तो इससे बहुत खतरनाक मुश्किलें आ सकती है। अब इससे क्या-क्या परेशानियाँ होती है एनीमिया मतलब ब्लड की कमी से, ठीक है। ब्लड की कमी किससे होती है, आयरन की कमी से, या फिर फॉलिक एसिड या vitamin B twelve, vitamin B twelve, ठीक है, इनकी कमी से भी एनीमिया हो सकता है। Usually symptoms of anaemia are fatigue, breathlessness on exertion, sleeplessness and loss of appetite. Sometimes the nails of the fingers and toes become brittle and spoon shaped. Anemia can be, अच्छा ठीक है, ये बात बढ़ता है। यूजुअल सिम्टम्स, सिम्टम्स याद है ना आपको, जो लक्षण होते हैं कि वो किसको शो करते हैं बीमारी को, कि ये बीमारी क्या है, तो इसके लक्षण क्या होते हैं। पहला फैटिक, फैटिक का मतलब हो जाता है थकान होना अपनी बॉडी के अंदर, जो से मतलब कि अपन थोड़ा बहुत चलते हैं, अपन थोड़ा सा चलते हैं अपने अंदर थकान हो जाती है, अपनी बैठ के हाथ पैर दर्द करने लग जाते हैं, उसको बोलते हैं फैटिक। ब्रीथलेसनेस, सांस लेने में दिक्कत।
ब्रीथिंग का मतलब सांस लेना होता है, लेस का मतलब कि कम होना और नेस का मतलब बिल्कुल नहीं होना। तो दिक्कत आने को क्या बोलते हैं? ब्रीथलेसनेस, मतलब कि सांस लेने में दिक्कत आने को ब्रीथलेसनेस बोलते हैं। ऑन एक्सर्शन, एक्सर्शन का मतलब है कि थकान, जैसे अपन भाग भाग के किसी काम को कर रहे हो और लगातार अपन को कुछ काम करना है और उसके अंदर अपन को ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स आने लग जाएगी। स्लीपलेसनेस, स्लीप, स्लीप का मतलब सोना, लेस का मतलब कमी, ठीक है, तो नींद की कमी हो जाएगी, नींद नहीं आएगी अपन को। और अगला है लॉस ऑफ एपिटेट। एपिटेट का मतलब मैंने पिछली क्लास में भी समझाया था, एपिटेट का मतलब होता है भूख लगना और लॉस का मतलब होता है खत्म हो जाना। तो भूख लगना अपनी बॉडी में खत्म हो जाएगी। और कभी-कभी तो क्या होता है, अपनी बॉडी के जो नाखून होते हैं, बॉडी के जो भी अपने हाथ के पैरों के जो भी नाखून होते हैं ना, ये ब्रिटल, ब्रिटल का मतलब जो जल्दी से टूट सकते हैं, ऐसे हो जाते हैं। और स्पून शेप, स्पून जैसा शेप का होता है ना, वैसा का वैसा हो जाता है कि मतलब कि, अ, कैसे समझाऊं, अभी छोड़ो, अभी आगे बताता हूँ मैं, ठीक है। हाँ, अभी क्या है, anaemia can be treated and prevented by regular consumption of foods rich in iron such as green leafy vegetables. इसका देखो, अगर आयरन की कमी है तो उसका इलाज क्या होगा, सबसे ज्यादा उसको आयरन खिलाया जाए। आयरन सबसे ज्यादा किसमें होता है, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, मतलब मेथी कैबेज वगैरह में अपना, ठीक है, मेथी पालक कैबेज वगैरह में, ठीक है। अगला है गॉइटर, इसको गॉइटर पढ़ते हैं, ठीक है, goitre. Goitre is a condition in which thyroid gland which is located in front portion of the neck is enlarged. This condition is caused due to deficiency of iodine. इस गॉइटर नाम की बीमारी को अपन पहले भी देख चुके हैं, जिसके अंदर मैंने एक फोटो दिखाया था, जिसके अंदर यहाँ का जो एरिया होता है ना, यहाँ पे एक थायराइड नाम का एक ऑर्गन, एक ग्लैंड होता है, ठीक है, वो क्या करती है, अपने आप में फूलती रहती है। क्यों फूलती रहती है? क्योंकि अपनी बॉडी में आयोडीन की कमी होती है और थायराइड ग्लैंड का काम होता है अपनी बॉडी में आयोडीन बनाना। आयोडीन की कमी होगी तो थायराइड ग्लैंड जो होगा वो अपना फंक्शन बढ़ा देगा, वो ज्यादा से ज्यादा कोशिश करेगा कि आयोडीन और बने और अपनी बॉडी में आयोडीन जाए, जिससे आयोडीन की कमी ना हो। तो ये ऐसा काम करने की वजह से वो फूल जाता है और यहाँ पे बहुत ज्यादा बड़ा हो जाता है और थायराइड ग्लैंड काम करना बंद कर देता है, जिसकी वजह से जो आयोडीन मिल रहा था वो भी खत्म। अब आयोडीन की कमी से क्या-क्या चीजें होती है? Since goiter is primarily due to reduced intake of iodine, it can be treated and prevented by using iodized salt in, salt in the diet, tablets of sodium or potassium iodine in the drinking water and iodized salt, uh, oil, sorry, <laughs> iodized oil. हाँ, तो क्या होता है ये देखो, इसमें पहली लाइन का मतलब बता रखा है कि जैसा कि अपन जानते हैं कि गोइटर किससे होता है, आयोडीन की कमी से, आयोडीन कम लेने से। तो आयोडीन की कमी को मिटाने के लिए, इस गोइटर को मिटाने के लिए ज्यादा से ज्यादा आयोडाइज्ड सॉल्ट, मैंने आपको बताया था कि जो नमक आते हैं वो आजकल आयोडाइज्ड सॉल्ट आने लगे हैं, जिसमें नमक आता है, इसमें आयोडीन होता है, या फिर टैबलेट्स खिला दी जाए जिसके अंदर सोडियम और पोटेशियम आयोडीन जैसे चीजें हो, ठीक है।
इन सबसे भी आयोडीन आ जाता है। <clears throat> अभी इस टेबल के अंदर कोई अपने पास वो बचा है क्या? हाँ ये दोनों बचे ना, प्रोसीजर और ये वाला, ठीक है। आ, हाँ इस टेबल में क्या दे रखा है अपने पास में? Diseases and disorder caused by deficiency of vitamin and minerals. कौन सी डेफिशिएंसी से क्या होता है? विटामिन ए की कमी से सबको याद है, विटामिन ए किस लिए सबसे अच्छा होता है? आंखों के लिए, ठीक है। अगर विटामिन ए की कमी पड़ जाएगी तो नाइट ब्लाइंडनेस, रात को दिखाई देना बंद। नाइट का मतलब रात, ब्लाइंड का मतलब अंधापन, तो रात को दिखाई नहीं देगा अगर विटामिन ए की कमी है। इससे क्या हो जाता है, कैसे पता पड़ता है ये चीज अपन को? पुअर विजन, आंखों में दिखाई, पुअर, पुअर का मतलब खराब, मतलब एक पुअर का मतलब गरीब होता है, एक होता है अमीर जिसके पास सब कुछ है, पुअर का मतलब गरीब मतलब जिसके पास कुछ नहीं है, मतलब कि बहुत ही मतलब थोड़ा बहुत आपको विजन, जैसे कि बहुत धुंधला धुंधला दिखना लग जाएगा, ठीक है। स्पेशली पुअर नाइट विजन, सबसे ज्यादा तो नाइट में तो कुछ नहीं दिखेगा, ऐसे नाइट को अपन को भी नहीं दिखता, लेकिन एक बार आपने देखा ना कि नाइट को ऐसे चलते फिरते थोड़ी देर बाद अपनी आंखों में से ऐसी रोशनी आती है, सब कुछ दिखने लग जाता है, वो पूरा का पूरा सिस्टम खत्म हो जाता है। अगला है विटामिन बी की कमी से। विटामिन बी की वजह से बेरी बेरी नाम की बीमारी हो जाती है, जिसके अंदर अपनी मसल्स जो है ना वो वीक और दर्दनाक हो जाती है। पेनफुल का मतलब होता है दर्द करने वाली, ठीक है, वीक का मतलब होता है कमजोर होना। विटामिन सी की कमी से क्या होता है? स्कर्वी। स्कर्वी मैंने बताया था कि अपना जो मसूड़े होते हैं उसमें से खून निकलने लग जाते हैं, है ना। Weak and bleeding gums, bleeding gums मतलब कि मसूड़ों में से खून आना और उसका वीक हो जाना। Wind wounds fail to heal, wound का मतलब होता है कि जो घाव, घाव किसी भी अपने को चोट लगती है ना, जैसे कि हाथ पैर पे छिल गया, मेरा हाथ छिल गया है ना, तो अब यहाँ पे घाव पड़ जाता है ना। अब अगर विटामिन सी नहीं होगा अपनी बॉडी में तो ये घाव वापस से भर के चमड़ी में नहीं बनेगा, वैसा का वैसा घाव बना रहेगा। विटामिन डी की कमी से क्या होता है? रिकेट्स नाम की बीमारी होती है, जिसके अंदर अपनी जो बोन्स, अपनी जो हड्डियां होती है वो बहुत सॉफ्ट हो जाती है और आराम से टूटने लायक हो जाती है, जिसकी वजह से मुड़ उड़ नहीं पाते, ठीक है। विटामिन के की कमी से होता है स्पॉन्टेनियस ब्लीडिंग। स्पॉन्टेनियस का मतलब होता है लगातार, स्पॉन्टेनियस वर्ड जो है ना इसका मतलब होता है लगातार, ब्लीडिंग का मतलब खून निकलना। विटामिन के नहीं होगा तो ब्लीडिंग अपनी लगातार होती रहेगी। प्रोलॉन्ग्ड, प्रोलॉन्ग्ड वर्ड का मतलब होता है कि बहुत समय तक, काफी समय तक, लंबा जो टाइम होता है ना उसको प्रोलॉन्ग। प्रो का मतलब होता है बहुत और लॉन्ग का मतलब होता है लंबा, ठीक है। प्रोलॉन्ग का मतलब बहुत लंबा टाइम, समझ गया ना। ऐसे अपन वर्ड्स को तोड़ तोड़ के बना सकते हैं। Blood clotting, blood, blood clotting मतलब ब्लड का क्लॉट होना, तो एक लंबे समय तक ब्लड की क्लॉटिंग नहीं होगी उसमें, ज्यादा से ज्यादा टाइम लग जाएगा ब्लड क्लॉट करने में, जिसकी वजह से ब्लड बहता रहेगा अपने, और <coughs> स्पॉन्टेनियस ब्लीडिंग मतलब लगातार ब्लड बहता रह जाएगा। कैल्शियम की कमी से rickets, poor skeletal growth, rickets और पुअर स्केलेटल ग्रोथ। स्केलेटल का मतलब होता है अपना कंकाल, अपने बॉडी के अंदर जो कंकाल होता है ना वो पुअर, वो बहुत ही ऐसा जल्दी से हाथ वाथ लगाने से टूट जाएगा, ऐसा ऐसा पुअर हो जाता है, ठीक है। टूथ डिके, डिके का मतलब होता है सड़ना, तो टूथ मतलब जो अपने दांत जिसके अंदर गड़े हुए होते हैं ना उसको टूथ बोलते हैं ना। अपना जो दांत होता है ना, एक दांत को अकेले को टूथ बोलते हैं, तो वो जो है सड़ने लग जाते हैं, हड्डियां जो है कमजोर होने लग जाती है। कैल्शियम तो जानते हो ना, कैल्शियम की वजह से अपनी हड्डियां और दांतों में फर्क आता है।
आयरन की कमी से क्या आता है? एनीमिया हो जाता है। एनीमिया मतलब ब्लड की कमी, जनरल वीकनेस, बॉडी के अंदर थकान आ जाना। आयोडीन की कमी से गॉइटर और क्रिएटिनिज्म नाम की एक बीमारी आ जाती है, जिसके अंदर क्या होता है? ग्लैंड्स इन द नेक, यहाँ जो नेक में जो ग्लैंड होती है वो स्वॉलन, स्वॉलन वर्ड का मतलब सूजन, सूज, सूज जाता है ना अपने यहाँ पे, बहुत मोटा सा हो जाता है। मेंटल डिसेबिलिटी इन चिल्ड्रन, ये क्रिएटिनिज्म नाम की जो बीमारी है ना, इसके अंदर क्या होता है कि जो बच्चे होते हैं ना वो मेंटली बीमार हो जाते हैं, उनको जैसे कि बहुत कुछ खास दिखा, मतलब अजीब अजीब हरकतें करने लग जाते हैं। मेंटल तो आप जानते हो ना कि पागल लोग कैसी हरकतें करते हैं, तो बच्चों में वैसी चीजें आने लग जाती है, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसके बाद एक लास्ट टॉपिक बचा है अपना, प्रोसीजर और ऑब्जर्वेशन एंड कंक्लूजन। ये वाला पॉइंट अपन पढ़ेंगे कल। अरे नहीं, ये वाला जो पार्ट है ना प्रोसीजर ऑब्जर्वेशन, ये तो एक्टिविटी का पार्ट है और एक्टिविटी तो अपन कर नहीं रहे हैं। फिर अपन क्वेश्चन आंसर पे डायरेक्ट चलेंगे कल के लेक्चर में, है ना। तो आज के लिए यही खत्म करते हैं। So take care, good bye, thank you.